So hi guys, welcome back to the channel. स्वागत है आपका एक नए व्लॉग में। इस व्लॉग में भाई मैं एक पूरी सच्चाई बताने जा रहा हूँ, पूरी वीडियो देखना। जितने भी लोग hotel management कर रहे हैं वो किस चीज़ से गुजरेंगे या गुजर रहे हैं पता नहीं। बहुत से लोगों ने वीडियो बना रखी है, पता नहीं किन लोगों तक पहुँची है, किन लोगों तक नहीं पहुँची। तुम्हारे भाई को पाँच महीने हो गए। दो हज़ार बीस में मेरी डिग्री कंप्लीट हो गई थी, तो मैंने चार साल का गैप लिया, दोबारा कर रहा हूँ, छः महीने के लिए कर रहा हूँ सिर्फ, और मैं छोड़ने वाला हूँ अभी एक डेढ़ महीने के अंदर। तो भाई सबसे पहले जब आपकी डिग्री कंप्लीट होती है या फिर आप जब एग्ज़ाम देते हो hotel management का, सबसे पहले मैं ये बोलूँगा कि मत दो। इसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा क्यों नहीं देना चाहिए या कुछ और कर लो hotel management के अलावा। दूसरी चीज़, जब आप भाई एग्ज़ाम वगैरह देते हो, आप सेलेक्ट होते हो, तीन साल या चार साल का कोर्स रहता है। गवर्नमेंट का जो रहता है वो तीन साल का रहता है, प्राइवेट का चार साल है। तो तीन साल में भाई आप ट्रेनिंग वगैरह करते हो, चार महीने की ट्रेनिंग होती है जिसमें कि आपको भाई हर एक डिपार्टमेंट में डाला जाता है। hotel management में चार डिपार्टमेंट होते हैं, service मतलब कि वेटर वगैरह का काम, then house keeping, room की सफाई, तीसरा front office front office reception का, और चौथा होता है तुम्हारा chef का। इसमें मतलब अगर आपको ज़्यादा वो चाहिए, बाहर जाना है, तो मैं कहूँगा या तो फ्रंट या एफ एंड बी मतलब कि service चूज़ कर लो, या फिर chef लाइन चूज़ कर लो, chef लाइन में ग्रोथ है। फिर अब बात करते हैं इसमें सबसे बेकार डिपार्टमेंट कौन सा है। तो इसमें भाई सबसे बेकार डिपार्टमेंट है F and B, food and beverage service, जो कि guest को हम देते हैं। सबसे पहले जब आप ज्वाइन करोगे as a hotelier, as a new job, तो फर्स्ट डे भाई आपको एक restaurant के बारे में दिखाया जाएगा। तो एफ एंड बी में भाई पाँच छः आउटलेट होते हैं, ये नहीं कि सिर्फ restaurant होता है। उसमें आता है भाई restaurant, जिसमें आप खाना खाने जाते हो, जितने भी भाई अमीर लोग होते हैं उसमें खाना खाने आते हैं। दूसरा होता है आपका रूम service. रूम service में क्या होता है, उसमें ये होता है कि भाई जैसे आप होटल में रुके हो, कोई भी guest अगर होटल में रुका है तो वो रूम से खाना मंगा रहा है, तो उसके लिए खाना कौन लाएगा? रूम service वाले। तो एक रहता है आउटलेट रूम service, तो रूम service की ट्रॉली वगैरह होती है, उसमें भाई मतलब खाना वगैरह ले जाना होता है रूम तक। जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ, guest का फ़ोन आएगा, फिर मतलब ये ऑर्डर है, बीस पच्चीस मिनट ऑर्डर में लगेंगे बनने में, फिर वो ट्रॉली के अंदर जाएगा। ट्रॉली के अंदर गर्म कुछ माइक्रोवेव सा रहता है, जब ताकि वो गर्म रहे, कि जब तक हम लिफ्ट से जाएं ऊपर तक रूम तक पहुँचे वो गर्म रहे। और फिर वो जाता है guest के अंदर खाने के मतलब रूम में। जैसे कि फ्रेंच फ्राइज़ का ऑर्डर मान लो, फ्रेंच फ्राइज़ का ऑर्डर है या फिर सोडा लेमन वाटर का ऑर्डर है, तो फ्रेंच फ्राइज़ जो है, फ्रेंच फ्राइज़ बनेंगी, उसके साथ सॉस जाएगा, मेयोनीज जाएगी, ठीक है, कटलरीज जाएगी, मतलब guest किससे खाएगा, तो ये सब जाता है। फिर हम उसको रूम में देंगे। फिर रूम में भाई क्या होता है, या तो आप पेमेंट ले सकते हो, मतलब डायरेक्ट पेमेंट अगर guest पे करना चाह रहा है, या फिर होता है कि आप बिल दोगे guest को, उसमें वो अपना नाम लिखेगा, अपना सिग्नेचर देगा एक एज अ कंसेंट कि हाँ वो जब चेकआउट करेगा, मतलब कि जब होटल से निकल जाएगा तो वो बिल पे करेगा। दूसरा ये हो गया। फिर तीसरा आपका रहता है बार एरिया रहता है।
जो कि बार सेक्शन जो रहता है रूफ टॉप पे रहता है, और कोई कोई जो रहता है वो अंदर रहते हैं होटल के अंदर। दो बार सेक्शन होते हैं ज़्यादातर मेरे हिसाब से, मतलब रूफ टॉप पे तो रहता ही रहता है, ठीक है। तो तीन ही हो गए, एक दो और एक्स्ट्रा रहते होंगे, मतलब पाँच छः आउटलेट रहते हैं एफ एंड बी में। इसके बाद सबसे हार्ड काम जो रहता है वो रहता है भाई restaurant का, जो कि आउटलेट का, जिसमें कि तीन ऑपरेशन चलते हैं, ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर। इसमें भाई सबकी मारी जाती है, जैसे मेरी मर रही है। इसमें क्या होता है भाई, आपको कराया जाएगा कम से कम चौदह घंटे काम, चौदह या पंद्रह घंटे लिख के ले लो। ऑन एग्रीमेंट होगा आपका ग्यारह बारह घंटे काम, बट आप करोगे तेरह या चौदह चौदह घंटे काम, ठीक है। मेरा भी यही हुआ था, मेरे को भी चूतिया बनाया कि तुम्हारा बारह घंटे काम होगा, बट जब मैं गया तो भाई चौदह घंटे काम करा रहे हैं। सुबह आता हूँ मैं, आपकी शिफ्ट लगा दी जाएगी या तो सुबह के सात बजे या साढ़े छः बजे सुबह के। आप काम करोगे कब तक? साढ़े छः से आप काम करोगे, मतलब किसी होटल में रहता है कि साढ़े छः या सात बजे आते हो तो बारह बजे लीव कर देंगे दोपहर के, फिर बारह बजे से चार बजे तक आपको ब्रेक देंगे, फिर चार बजे आप दोबारा आओगे और चार से आपको सुबह के बारह बजे तक या साढ़े बारह बजे तक रखेंगे। मतलब जो ज़्यादातर होटल्स अभी फॉलो कर रहे हैं, कई कई होटल्स जो हैं जो स्ट्रेट शिफ्ट दे रहे हैं, यानी कि मतलब नौ बजे बुलाएंगे, छः सात बजे छोड़ देंगे, कई होटल ऐसे भी हैं। बट जिस होटल में मैं काम कर रहा हूँ उसमें भाई ब्रेक शिफ्ट का सीन है। तो ब्रेक शिफ्ट जो होती है सबसे गंदी होती है, मतलब आप पागल हो जाओगे, जैसे मैं पागल हो रखा हूँ। इसमें भाई आपकी मेंटल हेल्थ पे असर पड़ेगा, आपके बालों पे असर पड़ेगा, दिमाग के अंदर कि ये मैं क्या कर रहा हूँ। तीसरा आपके भाई बॉडी जो अंदर है ना, आप सही से खाना खा पाओगे ना आप सही से भाई पानी, किस टाइम आपको खाना खाना है, किस टाइम आपको पानी पीना है, सब कुछ रूटीन बिगड़ जाएगा, आपकी हेल्थ पे बहुत बड़ा असर पड़ेगा। तो इससे बढ़िया है आप ये सब मत करना। आप या तो रूम service में चले जाना, रूम service में स्ट्रेट शिफ्ट रहती है, ठीक है, या फिर आप बार में चले जाना अगर आपकी जॉब लग रही है। मैं तो वो बता रहा हूँ भाईचारे में, क्योंकि कई लोग होते हैं वो restaurant में काम करना चाहते हैं। सर्टिफिकेट भाई सबको ही मिलेगा, बट सबसे ज़्यादा जो है restaurant वाले की मरती है, और कोई कुछ बोलता नहीं कि मुझे एक डिग्री लेनी है, मुझे ये काम करना है, मुझे प्रेशर में काम करना है, मुझे ये करना है। भाई तुम चूतियों, कोई आवाज़ नहीं उठाएगा। मतलब hotel management में लोग ऐसे ही करे जा रहे हैं। उसके बाद भाई क्या होता है, ठीक है, हाँ, और एक भाई एक और आउटलेट होता है बैंकेट। बैंकेट में भाई कम से कम दो सौ दो सौ तीन सौ तीन सौ चार सौ चार सौ guest आते हैं। उनको हैंडल करने के लिए सिर्फ दस या बारह स्टाफ होते हैं और बाकी ओ डी सी को हायर करते हैं, मतलब कि बाहर के लोगों जिन जिन्होंने पढ़ाई वढ़ाई नहीं करी होती, कोई भी मतलब गाँव वाँव के होंगे या फिर लोकल होंगे, तो वो ओ डी सी करने आता है। पर डे के हिसाब से उनका कॉन्ट्रैक्ट रहता है, तो उन्हें पाँच सौ या छः सौ के दिहाड़ी के हिसाब से रखा जाता है। उनका काम रहता है बैंकेट में जो भी दो सौ तीन सौ guest है उनकी प्लेटें व्लेटें या फिर मतलब स्नैक्स होते हैं, हाथों पे ऐसे यूँ घुमाना, ये करना वो करना। फिर बैंकेट की भी भाई प्लेट्स वगैरह रहती हैं।
फिर भाई आपको restaurant का सीन बता दूँ, ठीक है। सुबह सात बजे बुलाएंगे, फिर आपको भाई छोड़ते हैं वो सीधा चार बजे। मैं सात बजे आता हूँ या तीन बजे छोड़ेंगे दोपहर के, साढ़े तीन बज जाते हैं मेरे को छूटते छूटते। और अगर आठ बजे शिफ्ट पड़ती है मेरी सुबह की तो भाई मेरे को छोड़ देंगे चार बजे, ठीक है, चार बजे छोड़ेंगे। फिर चार से दस पंद्रह मिनट भाई मुझे कपड़े बदलने में लगेंगे मतलब होटल के। फिर मैं होटल से रूम जाऊँगा, पाँच छः मिनट वो लग जाते हैं जाने में, तो चार बीस ऐसे ही बज जाते हैं। चार बीस के बाद भाई जब मैं घर पहुँचूँगा उसके बाद भाई मैं सोचूंगा, फ़ोन वोन चलाऊंगा बीस तीस मिनट, तो इस ऐसे करते करते पाँच बज गए मेरे पे बचते हैं फिर सिर्फ डेढ़ घंटे या एक घंटे सोने के। उसमें मैं सोचता हूँ सोऊं कैसे। तो ये जो है भाई आपको भाई मेंटल ट्रॉमा पड़ रहा है, मजाक नहीं कर रहा, मेरे को मेंटल ट्रॉमा पड़ रहा है, ठीक है। फिर भाई मैं सात बजे दोबारा मतलब छः चालीस पे उठता हूँ, तैयार होता हूँ, कपड़े पहनता हूँ, फिर दोबारा लॉकर में जाता हूँ और फिर वही दोबारा कपड़े पहन के इस सोच से जाता हूँ कि अब मेरे को दोबारा guest को हैंडल करना है। फिर भाई सात बजे दोबारा स्टार्ट हो जाता है डिनर का। डिनर भी भाई मैं ही देखता हूँ। फिर डिनर जब जाते हैं तो भाई सात से ग्यारह साढ़े ग्यारह बज जाते हैं, मतलब ख़त्म करते करते। फिर ग्यारह साढ़े ग्यारह के बाद भी भाई आपको अगले दिन का भी सेटअप मार के जाना है टेबल का। ये नहीं कि भाई आप छूट गए ग्यारह बजे, अब आपको तीस चालीस चालीस पचास मिनट इसमें लग जाएंगे आपको टेबल सेटअप करने में, क्योंकि नेक्स्ट डे का भी ऑपरेशन देखना है ना ब्रेकफास्ट का। तो भाई ब्रेकफास्ट के लिए भाई अलग मतलब कटलरीज लगाना, ग्लासेस लगाना टेबल पे, ठीक है, और बी एन बी लगाना, क्वार्टर प्लेट बोलते हैं, जिसमें जैसे कि guest खाना वाना खाता है तो कटलरीज जो है वो साइड वाइड रख देता है ताकि उसे वो कटलरीज एक ही बार यूज़ करनी पड़े, मतलब कि बार बार ना मंगानी पड़े कि मेरे को दोबारा कटलरी दे दो। अगर उसने सूप खाया तो सूप का ये नहीं कि दोबारा सूप ले रहा है तो दोबारा कटलरी मांगे, उसके लिए वो साइड रख देते हैं। या फिर खाना खाया चम्मच से, फिर चम्मच के लिए मतलब खाने के लिए अलग खाया, डेजर्ट की स्पून अलग होगी, ये होगी, तो ये सब भसड़ ना हो तो वो एक ही स्पून यूज़ करता है। फिर भाई ये सब देखते हैं। तो ऐसे करते करते भाई guest को मतलब इंसान जो service कर रहा होता है वो परेशान हो जाता है, क्योंकि guest को भाई पानी भी हम दे रहे हैं। Guest बैठता है, ये मान लो मैं guest हूँ, मैं आता हूँ, ये बैठा मैं, guest बैठ गया। अब service का क्या काम है, ये मान लो guest बैठा हुआ है, सबसे पहला काम होगा मेरे को टेबल पे पानी पानी देना, पानी पोर करना। पानी पोर करा, मैं guest से पूछूंगा गुड इवनिंग जो भी गुड आफ्टरनून हो रहा है सर, मतलब आप रेगुलर वाटर लोगे या फिर बोटल्ड वाटर लोगे। रेगुलर वाटर जो रहता है वो फ्री रहता है, वो आर ओ से भर के देते हैं, और चार्जेबल वाटर जो रहता है वो पैक्ड रहता है, तो guest की मर्ज़ी होती है और उसे हमें बताना पड़ता है कि भाई अगर आप बोटल्ड वाटर ले रहे हो तो वो चार्जेबल रहेगा, अगर हम नहीं बताते तो हमारी गलती रहती है, क्योंकि वो दस बारह बोतल ले लेगा चार्जेबल, मतलब उसे तो नहीं पता भाई चार्ज हो रही है, तो वो भाई खोल लेगा तो हम पे नाम डाल देगा, तो इसलिए बताना ज़रूरी है। फिर उसके बाद आता है भाई वो क्या लेगा, वो हमें पूछेंगे सर आप बुफे लोगे या फिर अला कार्ट के लिए जाओगे। बुफे होता है कि खाना लगा होता है जिसमें डेजर्ट वगैरह मतलब बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड रहती हैं। अला कार्ट होता है उसमें सेलेक्टेड खाना आप सेलेक्ट कर सकते हो, मतलब कि जैसे दाल मखनी ले रहे हो तो दाल मखनी ही आएगी। बट बुफे में क्या होता है, आप बुफे चूज़ कर रहे हो, तेईस सौ चौबीस सौ ऐसा प्राइस रहता है, डिनर का बता रहा हूँ। तो उसमें आप डेजर्ट भी आ रहा है, मेन कोर्स भी आ रहा है, स्टार्टर भी आ रहा है, जूसेस भी आ रहे हैं, और दो तीन जैसे लाइव काउंटर में अगर कुछ है पनीर वनीर रोल ये सब भी आ रहे हैं, तो मतलब कम से कम आठ दस चीज़ें आ रही हैं। बट अला कार्ट में आपका सिलेक्टेड रहता है। ये सब पूछा, guest बैठ रखा है, अगर वो बुफे के लिए जा रहा है तो सेल्फ service रहती है बुफे के लिए, वो खुद मतलब प्लेटे व्लेट से स्टार्टर स्टार्टर जो भी है मेन कोर्स लेगा। सबसे पहले वो खाएगा स्टार्टर या सूप, सूप आता है सबसे पहले, सूप लेगा तो भाई सूप पिया, फिर सूप लेगा तो भाई वो हमें क्लियर करना है, सूप ख़त्म होगा उसकी हम बाउल हटाएंगे। फिर आता है वो स्टार्टर पे, स्टार्टर खाया जो भी पनीर टिक्का ये जो भी खाया, चिकन टिक्का जो भी, चिकन टिक्का ख़त्म प्लेट से, प्लेट हटाई उसकी, तीसरी प्लेट लाएगा मेन कोर्स के लिए, बड़ी वाली, बड़ी वाली में मेन कोर्स खाएगा, वो हटाए प्लेट। फिर वो आएगा डेजर्ट पे, फिर डेजर्ट के लिए हम हटाएंगे क्वार्टर प्लेट, मेन में बड़ी जो प्लेट रहती है वो भी हटेगी, ठीक है, और स्पून भी हटा देंगे, ठीक है। फिर वो डेजर्ट के लिए अलग प्लेट लाएगा और स्पून लाएगा और खा के अलविदा कर देगा। जब डेजर्ट हो जाता है यानी कि मतलब guest का ख़त्म हो गया, लास्ट जो आता है स्वीट आता है, तो स्वीट जब खा लेगा उसका मतलब मान लो ख़त्म हो गया खाना, उसके बाद वो नहीं खाता। तो भाई ये देखो, ये मैं एक बंदे को बता रहा हूँ, ऐसे कम से कम हम एक बंदा चालीस या पचास guest देखता है, चालीस या पचास ऐसे करके। तो भाई दिमाग जो है इंसान का ना परेशान हो जाता है, क्योंकि पचास गेस्टों में से अब हमें कभी कॉफ़ी मांग लेगा कोई, मुझे ब्लैक कॉफ़ी दे दो, एक ने मांगा पचास में से, और अलग अलग लोग हैं, ये नहीं कि एक साथ आ रखे हैं। कोई मांगेगा मेरे लिए पिज़्ज़ा ले आओ, दो, कोई कहेगा मेरे लिए गर्म पानी ले आओ, तीन, कोई कहेगा मेरे लिए स्प्राइट ले आओ, बियर ले आओ। ये एक बंदा हैंडल कर रहा है। तो एक टाइम पे आपको इतने सारे छः सात ऑर्डर भी आ सकते हैं, तो आपको या तो लिखने होंगे या फिर दिमाग में रख सकते हो, तो दिमाग में रखने पड़ेंगे कि ये किस टेबल का ऑर्डर है, किस और किसको जाना है। ये चीज़ भाई हमें ध्यान रखनी पड़ती है, ये बहुत बड़ी चीज़ रहती है। ये restaurant का बता रहा हूँ, मेरे जो restaurant की मतलब डेली मतलब जो अर्न करता है वो तीन साढ़े तीन लाख करता है। तो मान लो भाई कितने लोग आते हैं और कितना पैसा खर्च होता है, मतलब एक बंदा कितना तेईस सौ चौबीस सौ तीन हज़ार खर्च करके जाता है मिनिमम, बता के जा रहा हूँ आपको। तो भाई एक बंदा इस चीज़ को हैंडल करता है, और इसमें ना भाई वो नींद भी नहीं पूरी हो पाती सही में, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया रात को मतलब बारह बजे हम फ्री होते हैं, जब ग्यारह बजे डिनर ख़त्म हो जाता है, बंद हो जाता है बुफे, तो उसके बाद मेन आती है टेबल वेबल सेटअप, उसमें चालीस पचास मिनट लग जाते हैं, तो ग्यारह पचास बज जाते हैं, बारह बज जाते हैं कभी कभी, बारह बज गए, बारह बजे भाई हम निकलते हैं। बारह बजे के बाद भाई बारह दस बारह बीस पे हम पहुंचते हैं रूम। फिर भाई एक घंटे दो घंटे तो बंदा जगेगा कम से कम कि मोबाइल में क्या चल रहा है, एंटरटेनमेंट क्या चल रहा है। साढ़े बारह एक बजे अपना पर्सनल टाइम ही निकालेगा वो।
साढ़े बारह एक बज जाते हैं, डेढ़ बज जाते हैं, डेढ़ बज के डेढ़ बजे भी इंसान सोता है तो उसे भाई फिर सुबह जाना पड़ता है साढ़े छः या सात बजे। और भाई पाँच घंटे की नींद जो रहती है ना, वो ऐसा रहता है कि मतलब इससे बढ़िया दो ही मत, वो भाई परेशान करती है, मैं ये क्या कर रहा हूँ, दिमाग के अंदर ये आता है। तो भाई अगर आप service चुन रहे हो तो मैं यही कह रहा हूँ कि देख के चुनो कि मतलब क्या होगा आपके साथ। आपको भाई एक चीज़ बताऊँगा, ये दिमाग के बाल जो होते हैं वो भी कम हो जाएंगे आपके, इतना काम करोगे ना तेरह तेरह चौदह घंटे। भाई सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है इंसान की हेल्थ। अगर हेल्थ पे वो भाई मतलब हेल्थ ही उसकी अच्छी नहीं है और वो सत्रह सोलह हज़ार मिल रहे हैं स्टार्टिंग में, बारह चौदह हज़ार चौदह घंटे काम करके, तो भाई मत करो ये काम, सच्ची बोल रहा हूँ। और या तो एक साल अगर आप झेल सकते हो ना इंडिया में अपने आप को, तो भाई झेल लो और बाहर के लिए अप्लाई कर दो, या बिना एक साल करे कोई ऐसी कंसल्टेंसी पकड़ लो मतलब कि जो हंड्रेड परसेंट अच्छी हो कि हाँ उस पर आपको भरोसा हो, वो आपको बाहर भेज दो और बाहर आप काम कर लो। अब मैं बाहर का सीन बताता हूँ। बाहर का सीन ये है, अगर आठ घंटे की शिफ्ट रहती है, आठ घंटे आपको एक्यूरेट हो जाते हैं, तो अगले दस पंद्रह एक घंटे के जो होते हैं वो आपको अलग पैसे मिलते हैं। तो दो तीन घंटे आप अगर अलग काम कर रहे हो, मतलब एक्स्ट्रा कर रहे हो, तो आपको उसके अलग पैसे मिलेंगे। इंडिया में उल्टा है, इंडिया में भाई लेबर बना के रखते हैं, मजदूर बना के रखते हैं, कोई नहीं समझता किसी को, उन्हें बस ये है कि इसे रगड़ना है, मतलब कि एक मज़दूर बना देना है इसे। उन्हें नहीं फ़र्क भाई तुम्हारी हेल्थ से, तुम क्या कितने बजे सो रहे हो, तुम्हें वो नहीं बस चाहिए तुम ऑन the time आओ। पाँच दस मिनट लेट होता है चलता है, जैसे सात बजे की शिफ्ट है तो सात दस पे भी आ रहे हो तो इतना चलता है। उन्हें चाहिए सात दस तक आ जाए बंदा, काम करे, रगड़े अपने आप को, घर जाए वापस आए। तो ये भाई ये सेम रूटीन है ना, ये मेरे को भाई परेशान कर दिया। तो मैं भाई तुम्हारा भाई डेढ़ महीने के अंदर जॉब लीव कर रहा है और मेरे को नहीं करनी। मेरी सबसे पहली चीज़ जो है वो मेरी हेल्थ है, और मेरी हेल्थ पे अगर बात आएगी तो मैं वो काम नहीं करूँगा। इससे बढ़िया मैं कुछ और देख लूँगा जिसमें मेरे को कम परेशानी हो, भले ही कम पैसे मिले, इससे तो खैर ज़्यादा ही पैसे मिलेंगे उसमें भी, ठीक है। तो पैसे की बात नहीं, अगर कम भी मिल रहा है तो भाई हेल्थ को अपना सबसे पहली चीज़ रखना, क्योंकि भाई अगर आपकी हेल्थ जा रही है, क्योंकि अगर आप पैसे कमा रहे हो और वो पैसा आप हेल्थ पे लगा रहे हो तो फ़ायदा क्या हुआ काम करने का। आपका पैसा तो एट the end health पे ही जा रहा है और आपकी बॉडी ख़राब हो रही है, आपका पैसा कहाँ सेव हो रहा है। तो यही है, यही मैं बताना चाह रहा था कि कैसे क्या वर्क करता है restaurant में।